टू स्नीज माने छींकना, ही स्नीज्ड मतलब छींकना। टू स्नॉट मतलब नाक को अपन बंद करके जब जोर से सांस छोड़ते हैं बाहर, नाक के अंदर की गंदगी को बाहर निकालने के लिए, उसे कहते हैं स्नॉटिंग। हॉर्स स्नॉट्स, घोड़े भी कई बार स्नॉटिंग करते हैं। तो यहाँ पे अब लेखक कहते हैं कि अब मेरे कान में दर्द होने लगा, दबाव बढ़ने लगा, कान टूटने जैसा लगा और अंदर गंदगी जैसी लग रही थी, सर्दी जैसी लग रही थी, धूल भी आ गई थी। तो मैंने हाथ लगाया, दबाया और स्नॉट किया और इस प्रकार अपने नाक को क्लीन किया। We struggled round another tight bend. Bend मतलब मोड़, टर्न। बेंड मतलब पूरी तरह मोड़, जो हो उसे बेंड बोल देंगे। You bend the rod, you don't turn the rod, you bend the rod. Bend करना पूरी तरह मोड़ देना। बेंड, बेंट, बेंड। तो we came across a very tight bend, बहुत ज़्यादा यू टर्न वाला एक सड़क आई। अब as we came across we struggled round. Struggle करना मतलब स्ट्रगल करना, संघर्ष करना। वो बेंड इतना ज़्यादा था कि, और चढ़ाई भी इतनी थी कि अब हमको मोड़ने के लिए संघर्ष करना पड़ा। यदि मैं तेज़ चलाऊंगा गाड़ी तो टर्न के पहले मेरी गाड़ी सीधी चली जाएगी और शायद मैं पहाड़ी से गिर जाऊंगा। यदि मैं गाड़ी धीरे चलाता हूं तो गाड़ी चढ़ नहीं रही है। तो बड़ी दिक्कत से चढ़ाते हुए, संभाल के गाड़ी को चढ़ाते हुए हमने वो टर्न पे, बेंड पर अपनी गाड़ी मोड़ी। We struggle another tight bend and Tayson stop. और उसके बाद सेटन रुक गया। पार करने के बाद he had opened his door and jumped out of his seat. उसने दरवाज़ा खोला और अपनी सीट से बाहर कूदा। Before I realise what was going on, इससे पहले मैं समझ पाता। Before I realised what is going on, इससे पहले मैं समझ पाता कि क्या हो रहा है। सेटन जो है दरवाज़ा खोला उसने, खट से बाहर आके खड़ा हो गया और क्या किया, स्नो करके जोर से चिल्लाया। Said Daniel as he too excited, he too excited the vehicle. Daniel भी बैठा हुआ था। डैनियल ने कहा snow. He excited, to excite मतलब बाहर आना। E X C I T E, excite का अर्थ होता है रोमांचित होना, उत्साहित होना। I am excited.
At being selected for the Indian cricket team. I am excited at being selected for the Indian cricket team. Bharat की क्रिकेट टीम में चयन को लेकर मैं बहुत ज़्यादा उत्साहित हूँ, रोमांचित हूँ। वहाँ पे स्पेलिंग होगी E X C I T E D और यहाँ पे E X I T E D, excited, rather exited. ये बना है एक्सिट से, एग्जिट से, एग्जिट। आपने दरवाजों में पढ़ा होगा सिनेमा हॉल के एग्जिट लिखा रहता है, एग्जिट डोर, बाहर जाने का रास्ता। मॉल के दरवाजों में आपने पढ़ा होगा exit door, entrance and exit. तो एज I exited, जैसे ही मैं बाहर निकला, वो जो ड्राइवर एकदम जोर से निकला, गाड़ी का दरवाज़ा बंद किया, he opened his door and jumped out of his seat before I realize what was going on. इससे पहले मैं महसूस करता क्या हो रहा है, वो जंप कूद करके बाहर निकल गया और डैनियल ने चिल्लाया और कहा स्नो। डैनियल ने कहा, said Daniel as he too exited the vehicle. वो भी टू मतलब ऑल्सो, वो भी गाड़ी से निकल आया, letting in a breath of cold air as he did so. और जैसे उसने दरवाज़ा खोला, जैसे उसने ऐसा किया, स्नो, और दरवाज़ा खोला, letting in, to let in मतलब अंदर आने देना, let him come in, उसे अंदर आने दो, let him sit, उसे बैठने दो, let him go, उसे जाने दो, let us celebrate, चलो अब सेलिब्रेट करें, let us go to a party, चलो अब पार्टी में चलें। लेट का उपयोग देखिए कितने तरीके का है। And let is a word which is used very regularly in spoken English every day. Let us stop talking, चलो अब बात करना बंद करें, and get down to our work, और काम में लग जाएं। सो let, तो यहाँ पर he let the air come in, what air, cold air. उसने दरवाज़ा खोला, स्नो करके चिल्लाया, और जैसे ही दरवाज़ा खोला उसने ठंडी हवाओं को मानो अंदर आने दिया कार के अंदर, क्योंकि वो तो स्नोई एरिया था पूरा। So jumped out of his seat before he realized what was going on. Snow, said Daniel as he too exited the vehicle, letting in a breath of cold air as he did so. जैसा उसने किया उससे अंदर ठंडी हवा आ गई। A swathe of the white stuff lay across the track in front of us. Swathe मतलब एक दृश्य समझ लीजिए, ये हाईलाइटेड है। Swathe of the white stuff, white stuff मतलब स्नो, ले अक्रॉस मतलब पड़ा हुआ, स्वेद मतलब एक, एक तरीके का लंबा चादर जैसा दृश्य आप समझ सकते हैं। तो ऐसा स्नो जो था वो ट्रैक में पूरा लंबान में दिखाई दे रहा था, सफ़ेद स्नो पूरा। अर्थात हम इतनी ठंडी जगह पे आ गए थे कि वहाँ पर अब बर्फ़ ही बर्फ़ थी। इतनी ऊंचाई पे आ गए थे कि वहाँ बर्फ़ ही बर्फ़ थी। A swathe of white stuff, white stuff मतलब सामान, स्टफ। वाइट स्टफ से क्या मतलब है यहाँ पर? वाइट स्टफ मतलब सफ़ेद चीज अर्थात snow. Lay across the track in front of us, पूरे सड़क में बिछी हुई थी। Stretching for maybe 15 metres before it petered out and the dirt trail appeared. वो जो स्नो था वो मे बी 15 मीटर तक अर्थात करीब 50 फीट तक स्नो ही था हमारी सड़क में। और before it petered out, to peter out मतलब धीरे धीरे ओझल हो जाना, धीरे धीरे ठंडा पड़ जाना, धीरे धीरे शांत हो जाना। His anger petered out, धीरे धीरे उसकी नाराजगी शांत ठंडी हो गई। पिटर्ड आउट मतलब शांत पड़ जाना, ठंडा हो जाना। और यहाँ पर टू पिटर आउट मतलब धीरे धीरे ओझल हो जाना। स्नो जो है वो धीरे धीरे 50 फीट की दूरी आते आते ओझल हो गया। And the dirt trail reappeared, और धूल की जो चादर थी वो फिर दिखाई देने लगी। कितना कठिन मौसम है, ठंडा गर्म धूल, तेज ठंडी हवा, पहाड़ियों की चढ़ाई, चट्टाने, U turn, bend, what not, सब कुछ तो था। और इसी को कहते हैं रियल एडवेंचर, इसी को कहते हैं वास्तविक में साहसिक जोखिम भरी यात्रा। तो ये यहाँ पे बात चल रही है। सो बैंक ऑन the और एंड then what happens is वो रीअपियर, पुनः दिखाई देने लगा। क्या? धूल की चादर, धूल के गुब्बारे अब पुनः दिखाई देने लगे। टू रीअपियर, टू अपियर माने दिखाई देना, और टू अपियर माने बैठना, आ, शामिल होना। I appeared in the exam, मैं परीक्षा में बैठ गया हूँ। I appeared in my class 10 board exam, मैं 10वीं की परीक्षा में बैठ गया हूँ। एंड टू अपियर माने दिखाई देना, रीअपियर माने पुनः दिखाई देना। यहाँ पर पुनः दिखाई दिया। The snow continued on either side of us, एक और धूल की चादर गुब्बार दिखाई दे रहा था, दूसरी तरफ दोनों तरफ, आइदर साइड दोनों तरफ, आइदर साइड मतलब दोनों तरफ, दोनों तरफ स्नो की स्नो दिखाई दे रहा था। Snow continued on either side of us, smoothing the abrupt bank on the upslope side. ऊपर, अपस्लोप मतलब ऊपर, किनारे में ऊपर जाने का जो रास्ता था स्नो के कारण थोड़ा सा स्मूथ हो गया था।
एब्रप्ट बैंक मतलब अचानक जो किनारा आ गया, एब्रप्टली मतलब अचानक, तो एब्रप्टली यानी अचानक वो जो किनारा आ जाता था वो थोड़ा सा स्मूथ हो जाता था। The bank was too steep for our vehicle to scale. अब वो जो बैंक था, नदी का जो किनारा था, वो बहुत ज़्यादा स्टीप था। Too steep for up to us to scale. To scale मतलब चढ़ना, और एक स्केल तो आप जानते ही हैं, ज्योमेट्री में स्केल होता है, डिस्टेंस के लिए स्केल होता है। यहाँ पर टू स्केल मतलब सफलता पाना। I have scaled the mountains, I have scaled all difficulty, overcome. To scale मतलब टू ओवरकम, उसको मेजर करना और ओवरकम करना। सो, यहाँ पर ऑथर कह रहे हैं, ऑटोबायोग्राफर कह रहे हैं, मिस्टर मिडल्टन जो हैं वो कह रहे हैं कि जो बैंक के किनारे का जो स्टीप था, जो चढ़ाव था, वो तो इतना ज़्यादा था कि हमारी कार के लिए संभव नहीं था कि वो ऊपर चढ़े। So there was no way round the snow patch. और अब वो स्नो पैच के अलावा कोई कोई रास्ता ही नहीं था वहाँ पे। राउंड द स्नो पैच, अब कोई रास्ता ही नहीं दिख रहा था। I joined Daniel as Satan stepped on to the encrusted snow. I, it's a beautiful line. I joined Daniel, मैं डैनियल के साथ आ गया, as Satan stepped on to the encrusted snow and began to slither and slide forward on the on the encrusted snow and began to slither and slide forward, stamping his foot from time to time to ascertain how sturdy it was. और अब मैं इसके साथ आ गया और सेटन आगे आगे। Satan stepped on to encrusted snow, और वो आगे आ गया और चलने लगा, स्टेप्स चलते चलते वो देखने लगा कि स्नो कितना हार्ड है, कितना मोटा है, स्नो नरम है क्या, यदि नरम है तो गाड़ी धंस जाएगी। एनक्रस्टेड स्नो, टू एनक्रस्ट जो वहां पे लगा हुआ था snow, and began to slither and slide forward, और धीरे धीरे खींच खींच के किसी भी तरीके से आगे बढ़ने लगा। Stamping his foot from time to time, अपने पैर, टू स्टैम्प मतलब पैर को ऐसा लगाना, जोर से मारना, तो ऐसा जोर से मार के वो देखना चाह रहा था कि टू, टू एसरटेन मतलब to find out, to ascertain अंदाज लगाना, पता लगाना, to ascertain.
So to ascertain what, why was he stamping? To ascertain how sturdy the snow was. Sturdy मतलब मजबूत। स्नो कितना मजबूत है, कितना कड़ा है या कितना नरम है, ये जानने के लिए वो अपना जोर से पैर मारने लगा। और मैं किसके साथ आ गया? मैं डैनियल के साथ आ गया। I looked at my wrist watch, मैंने अपनी घड़ी देखी। We were at one two one zero metre above the sea level. हम लोग समुद्री सतह से अब 5210 मीटर ऊपर थे। समुद्री सतह से 5210 मीटर ऊपर। आप समझ सकते हैं कि हम क्यों स्नोई एरिया में पहुंच गए थे। 5000 मीटर पे तो चारों ओर स्नो ही स्नो, बर्फीली चादरें ही रहती हैं। तो मैंने अपने रिस्ट वॉच में देखा, उस वॉच में ये सुविधा थी कि समुद्र से ऊंचाई कितनी है ये भी दिखाई देता था उस घड़ी में इस टाइम के अलावा। So now I could see my watch and checked up that we have, we are 5000 meters plus above the sea level. 1 meter is about 3 feet. That means about 15,000 feet, 16, 17,000 feet above the sea level we were there. The snow didn't look too deep to me. जो स्नो था वो मुझे ज़्यादा डीप नहीं लगा, टू डीप मतलब ज़्यादा गहरा नहीं लगा। But the danger wasn't in depth. लेकिन खतरा जो था वो गहराई से संबंधित नहीं था। किसकी गहराई? स्नो की गहराई, स्नो की मोटाई। Daniel said so much as it is icy top layer. Daniel ने कहा उसका जो टॉप लेयर देख के, आईसी टॉप लेयर मतलब बर्फीला, बर्फीला जो टॉप लेयर देखा तो डैनियल ने कुछ कहा, if we slip off the car would turn over. यदि हम फिसल गए, स्लिप ऑफ माने फिसल जाना, ऑफ मतलब मैंने बताया था अलग होना, यहाँ पे स्लिप ऑफ का मतलब क्या हुआ, सड़क से अलग हो गए, फिसल के कहीं अलग चले गए, तो क्या होगा, the car would turn over, car पलट जाएगी। टर्न मतलब मुड़ना, टर्न ओवर मतलब पलट जाना। The car turn over after hitting the divider. The motorcycle hit the divider and bumped off the road. Motorcycle ने डिवाइडर को मारा और रोड के ऊपर उछल के, रोड से उछल के दूर चले। Bumped off, O double F off, bump मतलब उछल जाना, उछल के वो सड़क के दूर चली गई। While the car hit the divider and turned over और पलट गई। तो यदि ऐसा हुआ तो भैया कार पलट जाएगी, ऐसा उसने कहा। किसने? डैनियल ने।
As we saw, Satan grabbed handcuffs of dirt and handfuls of dirt and fling them across the frozen surface. जब हम हमारे और डैनियल के बीच में बातचीत चल रही थी तो हमने देखा सेटन जो है उसने धूल उठाई कुछ, handful of dust, handful of dust. Satan picked up handful of dust and what did he do? और रादर हैंडफुल ऑफ डर्ट, गंदगी जो वहाँ जो भी था गंदी, उसको उठाया and fling them across the frozen surface. और जो, आ, जो पिघला हुआ सरफेस था, जमा हुआ, फ्रोजन मतलब जमा हुआ, फ्रीज होना मतलब ठंडा हो जाना, जम जाना, इसीलिए फ्रिज में होता है फ्रीजर, फ्रीजर, डीप फ्रीजर, जो फ्रिज में ऊपरी हिस्सा होता है जिसके अंदर अत्याधिक ठंड होती है, जिसके अंदर चीज़ें बर्फ़ जैसी जम जाती हैं और बर्फ़ बन जाती हैं, उसे कहते हैं फ्रीजर, जो फ्रीज कर दे। तो यहाँ पर फ्रोज़न, जो फ्रोज़न सरफेस था उसके ऊपर इसने कुछ कचरा फेंका, कुछ फ्लिंग करना, टू फ्लिंग करना मतलब फेंकना। He flung the pen up in the air, और उसने, मैंने उससे पेन मांगा तो उसने पेन उठाकर मुझे ऐसा फेंक के दिया। He flung the pen up in the air. He flung my mobile up in the air, उसने मेरे मोबाइल को हवा में फेंक दिया। To fling up in the air, don't fling it up, इसे हवा में मत फेंको। तो यहाँ पर जब मैं और डैनियल बात कर रहे थे, मिडल्टन और डैनियल बात कर रहे थे, तो सेटन क्या कर रहे थे? सेटन ने कुछ डर्ट उठाया, कुछ धूल जैसी चीज़ उठाई, धूल उठाई और उसको उसने उसके ऊपर फेंका। We both pitched in and when the snow was spread with soil, Daniel and I stayed out of the vehicle to lighten Satan's load. और मैंने और डैनियल ने दोनों ने फिर वही किया जो सेटन कर रहा था, डर्ट को फेंकना। किसके ऊपर? फ्रोजन टॉप के ऊपर। और जब snow was spread with soil, और जब स्नो जो है वो फैल गया सॉइल के कारण, तो Daniel and I stayed out of the vehicle, मैं और डैनियल गाड़ी के बाहर रहे। टू स्टे आउट मतलब बाहर रहना। Me and Daniel stayed out of the vehicle. To stay मतलब रुकना, और यहाँ स्टे आउट मतलब बाहर रहना। Stay out of the classroom, stay out of my house, मेरे घर के बाहर रहो, मेरे क्लास के बाहर रहो। टू स्टे मतलब रुकना, और यहाँ पर बाहर रहना, स्टे आउट। और टू स्टे इन मतलब अंदर रहना। So me and Daniel both stayed out of the car. क्यों? So that Satan does not face the load. Satan को हम दोनों का वजन महसूस ना हो। किसमें वजन? कार में। ताकि कार जो भारी हो गई थी और बहुत कठिनाई से चल रही थी, वो कार थोड़ी हल्की हो जाए, तो हम दोनों कार में नहीं बैठे। We stayed out of the vehicle to lighten, मतलब हल्का करना। हल्का करने के लिए, सेसन के लोड को हल्का करने के लिए हम लोग बाहर ही रह गए। Daniel and I stayed out of the vehicle to lighten Satan's load. He backed up and drove toward the dirty snow. अब उसने गाड़ी की स्पीड बढ़ाई और डर्टी जो स्नो था उस तरफ गाड़ी को ले गया। Vehicle to lighten. He backed up and drove toward the dirty snow, eased the car on its icy surface and slowly drove its length without apparent difficulty. और वो डर्ट में ले गया और उसके बाद गाड़ी थोड़ी सरलता से चली। Eased the car on its icy surface. गाड़ी को थोड़ा राहत दिया, थोड़ा आराम से गाड़ी चलाने लगा। Eased the car. Now he was not struggling to move the car. Now he was taking the car easy and slowly drove its length without apparent difficulty. Apparent मतलब बाहर से दिखाई देना, प्रत्यक्ष रूप से दिखाई देना। अब वो कोई उसको ज़्यादा कठिनाई नहीं हुई। कहाँ पर? डर्ट वाले स्नो के ऊपर गाड़ी चलाने में अब उसे कठिनाई नहीं हो रही थी। क्यों ऐसी बात क्यों होगी? इसके पीछे साइंस है। स्नो जो होता है बिल्कुल चिकना था, कार के जो टायर थे वो रफ होते हैं, लेकिन चिकनी सड़क पर, चिकने स्नो पर गाड़ी का चलना कठिन होता है। तो उसको रफ करने के लिए उस पर डर्ट डाल दिया। डर्ट डालने से क्या हुआ? पत्थर कंकड़ के टुकड़े, कचरा थोड़ा आ गया तो स्नो थोड़ा पिघला और पत्थर कंकड़ के टुकड़े और टायर की रफनेस फ्रिक्शन का काम की। So because of friction now car moved and car moved easily with ease. That's what he says. He says with ease the car moved on its icy surface and slowly drove its length. और फिर थोड़ी आगे चली गई विदाउट डिफिकल्टी। बात यहाँ ख़त्म नहीं हुई। Ten minutes later we stopped at another blockage. दस मिनट बाद, अब यहाँ देखिए later, L A T E R, L A T E R बना है एल ए टी ई से, लेट, लेटर, लेटेस्ट। ये शब्द का संबंध समय से है, समय से विलंब, समय से ज़्यादा विलंब, लेटर। लेकिन एक शब्द है L A double T E R, latter मतलब बाद वाला। यहाँ बाद का, दोनों में बाद शब्द है, समय के बाद का समय और बाद का व्यक्ति या सामान। बाद का व्यक्ति, बाद का सामान, बाद की बातचीत, बाद, बाद में कोई सामान के बारे में बात करना हो तो लैटर होगा, L A double T E R. यहाँ पर लेटर मतलब समय के। दस मिनट बाद, ten minutes later we stopped at another blockage. एक और बाधा आ गई जहाँ हमको रुकना पड़ा। ब्लॉकेज यानी बाधा। एक और बाधा आ गई, वहाँ हमको रुकना पड़ा। Not good sir, ठीक नहीं हुआ। Satan announced as he jumped out again to survey the scene. बाहर के दृश्य, टू सर्वे मतलब अवलोकन करना, टू सर्वे मतलब अवलोकन करना। जम्प्ड आउट, बाहर का दृश्य को अवलोकन करते हुए उसने कहा सर स्थिति अच्छी नहीं है। ये कौन सी बात कर रहा है, आपको याद आ रहा है? जब मिस्टर मिडल्टन ने शुरू में ही पूछा था कि शॉर्टकट से जा रहे हैं और तुम बोल रहे हो कि वहाँ स्नो यदि आया नहीं आया तो सब ठीक रहेगा, और मैंने तुमसे पूछा कि स्नो आने की संभावना क्या है, तो आपने कहा था वो तो वहीं जाके पता लगेगा। अब देखिए हम पहुँच गए हैं सर, पता लग गया स्थिति अच्छी नहीं है। दस मिनट में ले दे के हम बढ़े थे और दस मिनट बाद फिर गाड़ी अटक गई, ब्लॉकेड आ गया और ड्राइवर सेटन बाहर निकला गाड़ी से और उसने घोषणा की कि दृश्य को देखने के बाद उसने कहा not good sir, this time he decided to try and drive round the snow. और अब उसने सोचा कि अब मैं स्नो के ड्राइव राउंड द स्नो, मैं स्नो के किनारे किनारे से अब चलाऊंगा, कोशिश करूंगा। He decided to try and drive round the snow. Round the snow मतलब स्नो के किनारे किनारे। इसका मतलब ये नहीं कि राउंड माने गोला, वो अर्थ यहाँ नहीं है। राउंड मतलब के बाजू बाजू से। अभी तक मैं स्नो के ऊपर डर्ट डाल के चला रहा था, पर बड़ी कठिनाई हुई, बहुत कठिन हुआ। अब हम किनारे किनारे चलेंगे, कोशिश करते हैं। Now with the blockage, they had to go for a roundabout way. थोड़ा सा घूमना पड़ा around the snow, and they found a steep slope. Steep मतलब बिल्कुल सीधा, स्लोप माने ढाल, बहुत तीव्र ऊंची जाने वाली ढाल थी। Studded with major rocks, studded with भरा हुआ। Your, your, uh, ring is studded with diamond, diamond से भरा हुआ है। Your essay is studded with lot of beautiful sentences. आपका जो निबंध है वो बहुत सारे बहुत सुंदर वाक्यों से भरा हुआ है। तो studded with. His crown was studded with lot of costly stones. उसका जो मुकुट था वो बहुत महंगे स्टोन से भरा हुआ था। सो, यहाँ पे स्टडेड विथ मेजर रॉक्स, बड़े बड़े, मेजर मतलब बड़े, माइनर माने छोटे, बड़े बड़े चट्टानों से वो स्लोप में, आ, रास्ता भरा हुआ था। But somehow Satan negotiated them. To negotiate मतलब रास्ता निकालना।
समझौते में भी नेगोशिएशन होता है। जब दो देशों के बीच में बातचीत होती है, खासकर शत्रु देशों के बीच में, तो नेगोशिएशन होता है, लेन देन होना। तुम क्या दोगे, मैं क्या लूँगा, मैं क्या दूंगा, तुम क्या लोगे, ये नेगोशिएशन कहलाता है। तो यहाँ पर ही नेगोशिएटेड his way, उसने अपने रास्ते निकाले। सीधा नहीं जा पा रहा था क्योंकि रास्ते में बहुत सारी चट्टानें थी, स्लोप था और वो भी स्टीप स्लोप था। तो studded with major rocks he negotiated his way. His four wheel drive vehicle lurching from the obstacle to the next. Four wheel drive, four wheel drive मतलब ऐसी गाड़ियां जिसके चारों चक्के उससे जुड़े रहते हैं ब्रेक से। नॉर्मली क्या होता है, फोर व्हील ड्राइव में आगे का चक्के या पीछे के चक्के ब्रेक से जुड़े रहते हैं, खासकर पीछे के। बट फोर व्हील ड्राइव में all the four wheels are directly connected with brakes, so that in the steep all the four wheels feel the brake when it is applied. Very sturdy. So all the four wheels were there lurching from one obstacle to another. एक पत्थर से उछलकर वो दूसरे में जाती थी गाड़ी, दूसरे से उछलकर तीसरे में। पत्थर मतलब बड़े बड़े पत्थर नहीं, पत्थर तो चट्टान तो बड़ी बड़ी किनारे थी, किनारे में थी दोनों तरफ सड़क के, लेकिन बीच में भी पथरीला ही रास्ता था। उस पथरीले रास्ते से वो लर्च कर रही थी, कूद कूद के यहाँ से वहाँ गाड़ी जा रही थी। कई बार आपने देखा होगा पथरीले रास्ते में कैसे गाड़ी हल्की सी बाउंस करती रहती है, वही लर्चिंग कहलाता है। तो लर्चिंग फ्रॉम वन ऑब्स्टेकल यानी बाधा, एक बाधा से दूसरी बाधा। In so doing he cut off one of the hairpin bends. और ऐसा करते हुए, इन सो डूइंग, ऐसा करते हुए, he cut off one of the hairpin bend, एक हेयर पिन बेंड जो होता है वो कट गया। Regaining the trail further up where the snow had not drifted. Regaining the trail, और रीगेन मतलब पुनः पा लिया, ट्रेल माने वो रास्ता। ये हेयर पिन बेंड क्या है, इतना बारीक मोड़ था, हेयर पिन बहुत बारीक मोड़, बेंड माने मोड़। तो he cut off one of the hairpin bends, उससे बच निकला और उसके बाद वापस वो रास्ते में आ गया। रीगेन द ट्रेल, रास-, वापस रास्ते में। देखिए रास्ता बहुत ही उबड़ खाबड़ है, ये इस, आ, पैराग्राफ का मतलब है, बहुत जोखिम भरा है, बहुत सारी पत्थरें, पत्थर हैं, दिक्कत हैं, चट्टाने हैं और पथरीला रास्ता है और बाउंस हो रही है गाड़ी और स्टीप स्लोप है।
तो उसका विवरण यहाँ पर है। तो regaining the trail further up, ऊपर जाकर वापस वो अपने रास्ते में आ गई गाड़ी जो थोड़ी सी भट गई, भटक गई थी और ट्रेल से हट गई थी। Where the snow had not drifted, जहाँ से स्नो हटा नहीं था, अर्थात सामने फिर स्नो दिखाए। तो ड्रिफ्ट माने हटना। The ship has drifted from its main course, जो पानी का जहाज है वो अपने मुख्य रास्ते से भटक गया है, हट गया। ड्रिफ्ट होना मतलब हट जाना। I, I checked my watch again as we continue to climb in the bright sunshine. I checked my watch, मैंने अपनी घड़ी देखी। And we continue to climb, और घड़ी देखने के बाद हम फिर ऊपर चढ़ते रहे और अब तेज सूरज आ गया था। We crept past 5400 metre. To creep past, creep का अर्थ क्या होता? सांप जैसा रेंगना, रेंगते हुए जाना, उसको क्रीपिंग कहते हैं। आपने क्रीपर प्लांट्स देखे होंगे जो पेड़ की मदद से, पेड़ के तने की मदद से ऊपर चल चढ़ बढ़ते जाते हैं और उनकी जड़ें उस पेड़ के तने में चिपकी रहती हैं, तो दे क्रीप अप। तो क्रीप मतलब रेंगते हुए जाना। तो ये जो जीप की जो हालत थी, एक तरीके से जीप रेंग रही थी। शुरू में तो it was speeding past, आपने पढ़ा शुरू में बड़ी तेज़ी से चल रही थी, और जब मैस्टिफ वगैरह आते थे, डॉग्स, वाइल्ड डॉग्स, तब तो और तेज़ हो जाती थी। लेकिन अब पहाड़ी, और वो भी इतनी ऊंची और वो भी इतनी खतरनाक, जोखिम भरी, कि अब जीप जो थी मात्र रेंग रही थी। It was creeping. We और 5400 मीटर की ऊपर ऊंचाई पर हम आ गए थे। My head began to throb horribly. Throb होना मतलब पल्पिटेशन होना, थ्रॉब करता, हार्ट is throbbing, heart जो होता है वो थ्रॉब करता है। पल्स जो है यहाँ पर नस जो नाड़ी जो होती है वो थ्रॉब करती है, धक धक की आवाज़ आना, धक धक होना। So my head began to throb horribly, भयंकर तरीके से अब मेरे सिर में दर्द होने लगा, धक धक की महसूस होने लगी। ये जो नसें थीं साइड में किनारे, उस नसों में अब धड़कन बहुत तेज बढ़ गई। I took gulp from my water bottle. एक गल्प ऑफ वाटर मतलब पानी का एक आ, कौर तो नहीं कहेंगे, पानी का एक घूंट।
गल्प को कहते हैं घूंट। He gulped down the insult. बहुत बढ़िया उपयोग है इस शब्द का। He gulped down the insult made on him by his boss. उसके बॉस ने जो उसके इंसल्ट की थी, बेइज्जती की थी, उसने उसे उसने घूंट के जैसे पी लिया, अर्थात सह लिया। किसी तरीके से बर्दाश्त कर लेना, किसी तरीके से घूंट पी लेना, किसी तरीके से सह लेना, ये होता है गल्प का अर्थ। सामान्य अंग्रेजी में हम गल्प का उपयोग पानी के लिए करते हैं। Give me a gulp of water, give me a glass of water, एक gulp of, I just need one gulp, मुझे केवल एक घूंट चाहिए, बस थोड़ा सा पानी चलेगा। I took gulp from my water bottle which is supposed to help a rapid ascent, which is supposed to help a rapid ascent. Ascent माने चढ़ाव, रैपिड माने तेज, तीव्र चढ़ाव को मदद करने के लिए, तेजी का जो चढ़ाव था, स्टीप चढ़ाव जो था, वहां पे मदद करने के लिए। We finally reached the top of our pass at 5,515 meter. पास मतलब मैंने आपको पूर्व में बताया दर्रा। दर्रा क्या होता है? पहाड़ियों की दोनों तरफ शाखाएं होती हैं और उनके बीच से जब बहुत नैरो रास्ता, अत्यधिक नैरो रास्ता होता है पहाड़ी के ढलान में, उसको कहते हैं दर्रा। ढलान पहाड़ी जहाँ ख़त्म होती है नीचे, वहाँ पे जो सड़क बन जाती है वो दर्रा कहलाता है, अंग्रेजी में उसको पास कहते हैं। और अंततः हम 5,515 फीट मीटर की ऊंचाई पर हम दर्रे पर पहुंच गए थे। It was marked by a large cairn of rock. Mark by मतलब, मार्क मतलब नंबर, अंक, और मार्क मतलब चिन्ह। There is a blue mark on my shirt. मेरी शर्ट में एक नीला निशान पड़ा है। मार्क माने निशान, मार्क माने चिन्ह। So mark by cairns of rocks, चट्टानों के छोटे छोटे टुकड़ों से पूरा फैला हुआ था। केयर्न ऑफ रॉक्स, वो जो जगह थी वहाँ चट्टानों से सराबोर थी, चट्टानों से भरी हुई थी। Festooned with white silk scarves and ragged prayer flags. अब ये लाइन पढ़िए, festooned with white silk scarf. Festoon क्या होता है? जब कोई सा त्यौहार मनाते हैं हम लोग तो लाल नीले पीले रंग के ताव के कागज से हम लोग झंडा बनाते हैं, तोरण। फेस्टून माने तोरण। वो झंडे को जूट की रस्सी में लगाकर उसके चारों तरफ जो हमारी बाउंड्री वॉल है या जो हमारा मेन गेट है वहाँ पे लगाते हैं, तो उसको कहते हैं festooning. Beautiful festooning is done.
With help of colourful papers. So festoon मतलब आप समझिए तोरण, एंड टू फेस्टून माने तोरण बनाना। तोरण आप सब जानते हैं, मैं विश्वास करता हूँ। So festooned with what? Scarves. अब स्कार्फ देखिए क्या है, बहुवचन में लिखा है। इसका एक वचन होता है scarf, S C A R F. Scarf मतलब आप जानते हैं कपड़ा, एक चौकोर आकार का कपड़ा जिसको या तो चेहरा छुपाते हैं या महिलाएं चेहरा बांधती हैं अपना धूप से बचने के लिए, टैनिंग से बचने के लिए, उसको स्कार्फ कहते हैं। गमछा लंबा होता है, उसी का छोटा रूप स्कार्फ कहलाता है। तो festooned with white silk scarf, silk के छोटे छोटे कपड़ों से तोरण बना हुआ था। जब हम अंदर वहाँ गए, दर्रे के पास पहुँचे, टॉप पे, तो अचानक देखते हैं बड़ी मुश्किलों से तो एक तो हम चले जा रहे थे, बड़ी कठिनाई से चले जा रहे थे, कभी यहाँ मुड़ना, कभी वहाँ मुड़ना, कभी ये टर्न, कभी ऐसा बेंड, कभी गाड़ी उछल रही है, कभी हमको उतरना पड़ रहा है। अचानक जब हम ऊपर पहुँचते हैं, वापस अपने रास्ते में आते हैं, तो हम देखते हैं आह विहंगम दृश्य, सफ़ेद सिल्क के कपड़ों से बने हुए स्कार्फ का तोरण बना हुआ है और रैगेड प्रेयर फ्लैग्स, पूजा का फ्लैग्स, पूजा के जो झंडे होते हैं केसरिया रंग के या कुछ अलग अलग रंगों के, रैगेड मतलब फटे हुए, घिसे हुए, पुराने, वो झंडे जो लगे थे पुराने हो गए थे, तो पुराने झंडों से वो पूरा पटा हुआ था वह वो एरिया जहाँ पर हम पहुँचे। We all took a turn round the cairn, और उसके बाद अब हमने एक परिक्रमा की in a clockwise direction as is the tradition. Clockwise मतलब घड़ी की दिशा में, घड़ी जिस दिशा में घूमती है उसे क्लॉकवाइज बोलते हैं। नौ से कांटा दस में आता है, दस से ग्यारह, ग्यारह से बारह, बारह से एक, उल्टा नहीं चलता। तो जो ऐसा चलता है उसे सीधा चलना कहते हैं, अर्थात क्लॉकवाइज। आप लोग यदि गोल गोल परिक्रमा करेंगे तो घड़ी के अनुसार ऐसा चलेंगे तो वो क्लॉकवाइज कहलाएगा, और ऐसा उल्टा चलेंगे तो एंटी क्लॉकवाइज कहलाएगा। तो यहाँ क्लॉकवाइज उन्होंने केयर्न के चारों तरफ परिक्रमा की और we took a turn around the cairn in a clockwise direction as the tradition is, जैसी कि वहाँ प्रथा थी, उस प्रथा के अनुसार हमने परिक्रमा की। And Seton check the tyres on his vehicle, और इस दौरान जो हमारे साथ गाड़ी चला रहा था सेटन, उसने अपनी एक ड्यूटी पूरी की और सब टायरों को चेक किया कि भाई ठीक ठाक है कि नहीं, क्योंकि टायर बारीक बारीक चट्टानों से, पॉइंटेड चट्टानों से उछलती कूदती आई थी, बहुत ही अजीब मार्ग से, बहुत कठिन जोखिम भरे मार्ग से गाड़ी चल के आई थी। तो चेक कर रहा था कि सब तो ठीक है ना टायर में। He stopped at the petrol tank and partially unscrewed the top.
पेट्रोल टैंक के पास उसने वो रुका, स्टॉप्ड और पार्शियली मतलब आधा, पूरा नहीं, not fully. He open the ढक्कन पार्शियली, उसने थोड़ा सा खोला, पूरा नहीं खोला। He open the lid partially, lid माने ढक्कन। He open the lid partially. मैंने बॉटल, मैंने सॉस की बॉटल खरीदी थी मार्केट से और बॉटल के ढक्कन को मैंने थोड़ा खोल दिया, तो I open the bottle partially, sauce bottle पूरा नहीं खोला, दो बार अनस्क्रू किया। अब यहाँ शब्द लिख रहा है अनस्क्रू करना, अनस्क्रू द टॉप, स्क्रू करना मतलब उसे बंद करना और अनस्क्रू मतलब खोलना। स्क्रू से बना है, स्क्रू आप जानते हैं खीले जैसा एक नट बोल्ट का जैसा रहता है, उसको स्क्रू कहते हैं। तो उसको उल्टा घुमाने को अनस्क्रू कहते हैं, उल्टा घूमने को एंटी क्लॉकवाइज कहते हैं। तो उसने उसको खोला, किसको? पेट्रोल के ढक्कन को, पेट्रोल टैंक के ढक्कन को, which emitted a loud hiss. और जैसे उसको खोला वहां से एक जोर से आवाज आई, हवा की आवाज। हिस माने साउंड ऑफ एयर। सांप जो होता है, सांप जब आवाज निकालता है जोर से तो वो हिसिंग साउंड कहलाता है। हिसिंग साउंड, जोर से हवा फेंकना। तो जैसे ही मैंने ढक्कन खोला थोड़ा सा जोर से हवा की उसमें से आ, आवाज आई। एमिटेड, टू एमिट मतलब निकलना, एमिट मतलब निकलना, जोर से आवाज आई। The lower atmospheric pressure was allowing the fuel to expand and to expand. ये जब एटमॉस्फेरिक प्रेशर के कारण क्या हो रहा था, जो फ्यूल था अंदर वो फैल रहा था, उस पर दबाव पड़ रहा था अंदर, गाड़ी के अंदर ही होता है। एटमॉस्फेरिक प्रेशर अपना दबाव हर जगह बनाता है और उस दबाव का परिणाम क्या था कि फ्यूल जो है वो एक्सपैंड कर रहा था। देखिए विज्ञान भी यहाँ आपको बताना, बताया जा रहा है और इसका मतलब ये है कि हम और आप कभी ऐसी जगह जाएं, as and when we go up we must be careful to make sure that we open the lid of the tank at times and allow the air to come out. The excess air that is there because of atmospheric pressure, we allow it to come out. The more, and there will be tremendous pressure in it. कई बार यदि आप नहीं खोलेंगे और बिना खोले ऊपर चले जाएंगे, then what will happen? The tank might burst off. The tank might burst off or lid might jump off. And so you must not forget to unscrew the tap of the tank when you go to the heights in the mountains. It stopped at the petrol pump and then it made the lower atmospheric pressure of allowing the flank to expand, allowing the fuel to expand. Fuel मतलब जो पेट्रोल फ्यूल कहलाता है, लकड़ी फ्यूल कहलाती है, तो फ्यूल, फ्यूल को फैला रहा था। एक्सपैंड यानी फैलाना। क्या चीज़ फैला रही थी? एटमॉस्फेरिक प्रेशर, वायु दाब। अब यहाँ विज्ञान है, तो कैसे एक यात्रा में इतिहास भी है, विज्ञान भी है, दर्शन शास्त्र भी है और जीवन के सभी भूगोल भी है, जीवन के सभी पहलू आप एक यात्रा के दौरान समझ सकते हैं, देख सकते हैं, उसकी हर चीज़ को आ, बड़े रुचि से उसमें यदि आप अपने को डाल दें तो। अब यहाँ पे विज्ञान की बात हुई। It sounded dangerous to me, और जैसे ही वो निकली हसिंग साउंड, मेरे को बड़ा डर लग गया, खतरनाक लगा। Maybe sir, Satan laughed, but no smoking. हो सकता है सर बहुत खतरनाक था, उसने हंसते हुए कहा, लेकिन स्मोकिंग मत करिएगा। क्यों? वो निकलेगा, पेट्रोल वाली हवा निकलेगी और कहीं स्मोकिंग किया तो वो आग पकड़ लेगा। और साथ ही उसने ये भी कहा, इसका मीनिंग ये भी है कि नो स्मोकिंग मतलब कोई धुआं नहीं निकल रहा था।